Welcome to the series of midterm exams preparation. ये मिड टर्म एग्जाम्स की प्रिपरेशन सीरीज़ की वीडियो है। कंप्लीट सीरीज इस चैनल के ऊपर अपलोड की जा रही है और आज की वीडियो के अंदर आपको ECO403 के मिड टर्म एग्जाम्स की प्रिपरेशन के लिए लेक्चर नंबर 12 से लेकर 22 तक के Main Points करवाए जा रहे हैं। तो शुरू करते हैं आज के इस ट्यूटोरियल को। इसमें सबसे पहले है money demand and the nominal interest rate. So quantity theory of money assume करती है कि जो डिमांड होती है रियल मनी बैलेंस की वो डिपेंड करती है रियल इनकम वाई के ऊपर। सो, हम जो है वो कंसिडर करते हैं दूसरा डिटर्मिनेंट जो है मनी डिमांड का nominal interest rate. So quantity quantity theory of money जो है सिंपल मॉडल है जो कि रिलेट करता है मनी सप्लाई को प्राइस लेवल के साथ, और जो नॉमिनल इंटरेस्ट रेट होता है, रेट जिसके ऊपर मनी जो है वो अर्न कर सकता है इंटरेस्ट, ये भी दूसरा फैक्टर होता है इन्फ्लुएंस करने में डिमांड फॉर मनी, जबकि दूसरी चीज़ों को होल्ड करते हुए इक्वल। एक हायर इंटरेस्ट रेट जो है वो ज़्यादा एक्सपेंसिव बनाता है कि होल्ड किया जाए कैश को, रिड्यूस करता है मनी डिमांड को। सो इक्विलिब्रियम की अगर हम बात करते हैं, सो ये वहाँ होता है जहाँ पर सप्लाई जो है रियल मनी बैलेंस की इक्वल होती है रियल मनी डिमांड के। सो ये मार्केट में तब है जब डिमांड और सप्लाई इक्वल होती है। सो, एक कॉमन मिस परसेप्शन जो देखने में आता है, सो कॉमन मिसअंडरस्टैंडिंग जो इन्फ्लेशन के बारे में, इन इन्फ्लेशन जो है, महंगाई जो है, ज़ाहिर बात है इनिशियली तौर पे देखा जाता है कि लोअर रियल वेजेस जो परचेजिंग पावर होती है वेजेस की, अगर वेजेस जो है वो फिक्स हों शॉर्ट टर्म कॉन्ट्रैक्ट में, सो ये जो है शॉर्ट टर्म इफेक्ट है, और लॉन्ग रन के अंदर वेजेस जो है वो एडजस्ट होती है मैच करने के लिए जो चेंजेस आते हैं प्राइस लेवल में। सो रियल वेज को जो है वो डिटरमाइन किया जाता है मार्केट फोर्सेस ऑफ सप्लाई और जो डिमांड होती है लेबर के लिए, ना कि जो रेट ऑफ इन्फ्लेशन होते हैं उसके बजाय। सो, जो क्लासिकल व्यू है इन्फ्लेशन का, महंगाई का, उसके मुताबिक वो ये आर्ग्यू करते हैं कि जो चेंजेस आता है जनरल प्राइस लेवल के अंदर वो एसेंशियली तौर पे आता है इन यूनिट्स ऑफ अकाउंट, मतलब ये कि वो असर नहीं करता रियल इकोनॉमिक वेरिएबल्स को, जैसे कि आउटपुट या एम्प्लॉयमेंट जो लॉन्ग रन के अंदर। सो ये जो है टाइड है न्यूट्रलिटी के साथ मनी की। सो सोशल कॉस्ट ऑफ इन्फ्लेशन की हम बात करें, ज़ाहिर बात है जो महंगाई है उसकी कोई सोशल कॉस्ट जो होती है, सो सोशल कॉस्ट इसकी फॉल करती है दो कैटेगरीज के अंदर। कॉस्ट जब इन्फ्लेशन एक्सपेक्टेड हो और एडिशनल कॉस्ट जब इन्फ्लेशन जो है वो डिफरेंट है जो लोगों ने एक्सपेक्ट किया है। सो नेगेटिव कॉन्सिक्वेंसेस होते हैं इन्फ्लेशन के। इन्फ्लेशन क्रिएट करती है कॉस्ट इवन के जब ये एंटिसिपेटेड है, और जबकि अनप्रेडिक्टेबल इन्फ्लेशन जो है वो और ज़्यादा कॉस्टली है।
तो जो कॉस्ट है एक्सपेक्टेड इन्फ्लेशन की, उसको हम देखें तो इसके अंदर शू लेदर कॉस्ट आती है। जो कॉस्ट और इनकन्वीनियंस होती है रिड्यूस करने की, जो मनी बैलेंस होती है ताकि अवॉइड किया जाए इन्फ्लेशन रेट। और मेन्यू कॉस्ट होती है, कॉस्ट होती है जिसमें चेंज किया जाता है प्राइस, जैसे कि न्यू मेन्यूज़ आप देखते हैं चेंज करवाए जाते हैं, मेन्यूज़ को प्रिंट करवाया जाता है जब प्राइस जो है वो चेंज होती है। और इसके अलावा प्रिंट और मेल किया जाता है न्यू कैटलॉग्स को, उसमें भी ज़ाहिर बात है जो है वो ख़र्चा आता है। सो शू लेदर कॉस्ट से मुराद टाइम और एफर्ट जो कि स्पेंड किया जा रहा है मैनेज करने में मनी को, ताकि मिनिमाइज़ किया जाए लॉस इन्फ्लेशन से। और मेन्यू कॉस्ट जब चेंज किया जा रहा है प्राइजेस को, प्राइजेस चेंज करने में भी ज़ाहिर बात है कॉस्ट आ रही है, प्रिंट करवाना न्यू मेन्यूज़ को और अपडेट करना कैटलॉग्स वगैरह को भी। सो, जो रिलेटिव प्राइस डिस्टोर्शन है, इनफ्रिक्वेंट प्राइस चेंजेस होना कॉस्ट मेन्यू की वजह से वो है। और जो अनफेयर टैक्स ट्रीटमेंट है, यानी कि टैक्स जो है वो एडजस्टेड ना होना इन्फ्लेशन के हिसाब से। उसके बाद है जनरल इनकन्वीनियंस, यानी कि डिफ़िकल्टी होना कंपेयर करने में नॉमिनल वैल्यूज़ जो है across time period. So high inflation जो है वो बनाता है हार्डर के कंपेयर किया जाए इकोनॉमिक डेटा वक्त के साथ, क्योंकि हर चीज़ जो है वो मेजर होती है नॉमिनल टर्म्स में। इंटरप्रेट करना इकोनॉमिक ट्रेंड बन जाता है कॉम्प्लेक्स और पोटेंशियली मिसलीडिंग भी। सो, जो एडिशनल कॉस्ट होती है हाई इन्फ्लेशन की, अगर हम वो देखते हैं तो so increase uncertainty. So increase uncertainty होती है जब इन्फ्लेशन जो है वो हाई हो जाती है। और नॉमिनल वेजेस जो है वो रियली रिड्यूस होती है, इवन की इक्विलिब्रियम रियल वेजेस जो है वो फॉल हो जाती हैं। सो हाई इन्फ्लेशन से ज़्यादा अनसर्टेनिटी और अनप्रिडिक्टेबल प्राइजेस होते हैं, प्राइजेस चेंज होता है। और नॉमिनल वेजेस जो है वो स्टिकी डाउनवर्ड होती है, क्योंकि इवन के रियल वेज भी उसको डाउन होना चाहिए। सो नॉमिनल वेजेस जो है वो रहती है सेम, जिससे क्या होता है कि हायर अनएम्प्लॉयमेंट होती है स्टेट के वेजेस कट के बजाय। सो उसके बाद कि what causes hyper inflation. Hyper inflation जो बहुत ज़्यादा महंगाई जिसको हम कहते हैं, वो क्या सबब बनता है हाइपर इन्फ्लेशन होने का? एक तो ये कि एक्सेसिव मनी सप्लाई हो जाता है, बहुत ज़्यादा पैसा सप्लाई कर दिया, इस वजह से जो है ज़ाहिर बात है उससे। सो गवर्नमेंट क्रिएट करती है हाइपर इन्फ्लेशन, जब वो ज़ाहिर बात है टैक्स भी नहीं लगा सकते या बॉन्ड जो है उसको सेल नहीं कर सकते। सो एक रैपिड और जो अनकंट्रोल इंक्रीज़ होता है मनी सप्लाई के अंदर, यानी कि बहुत तेज़ी से जब मनी सप्लाई जो है वो प्रिंट करना शुरू कर देती है गवर्नमेंट, जब पैसे की सप्लाई ज़्यादा होगी तो पैसे की वैल्यू गिर जाती है, इसी वजह से हाइपर इन्फ्लेशन जो है वो उसकी तरफ इकॉनमी जाती है। सो गवर्नमेंट जो है वो प्रिंट करती है पैसा बहुत ज़्यादा ताकि वो फाइनेंस करे स्पेंडिंग को और उसके पास दूसरे जो रिसोर्सेज होते हैं उसको यूज़ करने की जगह। सो, उसके बाद फिर आता है ओपन इकोनॉमी।
सो क्लासिकल डिचोटोमी हम देखें सो जो कि थ्योरेटिकल सेपरेशन होती है रियल और और जो नॉमिनल वेरिएबल्स की है। सो, जो कि इस एक सेपरेशन है जैसे कि बताइए आपको रियल इकोनॉमिक वेरिएबल्स के दरमियान प्रोडक्शन एम्प्लॉयमेंट और जो नॉमिनल वेरिएबल्स होते हैं price level money supply. So classical dichotomy बताता है कि नॉमिनल वेरिएबल इम्पैक्ट नहीं करते रियल वेरिएबल्स को लॉन्ग रन के अंदर। उसके बाद फिर न्यूट्रलिटी ऑफ मनी आ जाता है। चेंजेस आना मनी सप्लाई के अंदर अफेक्ट नहीं करता रियल वेरिएबल को और मनी जो है वो अप्रॉक्सीमेटली तौर पर न्यूट्रल होता है लॉन्ग रन के अंदर। So the nominal exchange rate, nominal exchange rate तो यही है कि how much of one currency, कितना ज़्यादा आपको एक करेंसी चाहिए बाय करने के लिए एक यूनिट जो है दूसरी करेंसी का, इनके कितने रुपीस चाहिए होंगे एक डॉलर को बाय करने के लिए, ये नॉमिनल एक्सचेंज रेट हो गया। लेकिन जो रियल एक्सचेंज रेट होता है इसमें क्या होता है कि रिलेटिव प्राइस होते हैं गुड्स के डिफरेंट कंट्रीज़ में, उनको एडजस्ट किया जाता है एक्सचेंज रेट्स के लिए। उसके बाद है the in the real world and our model. So real exchange rate जो इसको प्रेजेंट किया जाता है एज अ रिलेटिव प्राइस जो है बास्केट ऑफ गुड्स का क्रॉस कंट्री या फिर एक सिंप्लीफाइड मॉडल में। सो जो रिलेटिव प्राइस होता है आउटपुट जो है आउटपुट का दो कंट्रीज़ के रियल वर्ल्ड के अंदर ये जो है relative price of whole basket of goods के बारे में, लेकिन बहुत सी मैक्रो इकोनॉमिक मॉडल के अंदर सिंप्लीफिकेशन के लिए हम सिर्फ कंसिडर करते हैं सिर्फ एक ही representative good. So supply and demand in foreign exchange market को अगर हम देखते हैं, सो डिमांड फॉर डॉलर जो वो आती है foreign foreigner buying US export से, और जो सप्लाई ऑफ डॉलर आती है वो आती है नेट कैपिटल आउटफ्लो से। सो डिमांड जो होती है करेंसी की, जैसे कि डॉलर है, वो आती है फॉरेनर जब बाय करते हैं गुड्स और सर्विस, यूएस की कोई भी गुड्स और सर्विस बाय कर रहे हैं, इंपोर्टेड जो हम यूएस की प्रोडक्ट यूज़ कर रहे हैं उनकी कोई सर्विस बाय कर रहे हैं, वहाँ टूरिज़्म कर रही हैं, वहाँ की यूनिवर्सिटीज़ में स्टडी कर रहे हैं वहाँ जाके या ऑनलाइन। सो सप्लाई जो है आती है कहाँ से, यूएस रेजिडेंट जो कि इन्वेस्ट कर रहे हैं उनके पैसा बाहर, वहाँ से इसकी सप्लाई आएगी, डॉलर्स की सप्लाई फिर वहाँ से आएगी कि वहाँ के जो रेजिडेंट हैं वो इन्वेस्ट कर रहे हैं पैसा जो है बाहर। सो जो नेट एक्सपोर्ट फंक्शन है, नेट एक्सपोर्ट फंक्शन शो करता है इन्वर्स रिलेशनशिप जो है नेट एक्सपोर्ट के दरमियान और जो रियल एक्सचेंज रेट होती है। और फोर सिनेरियोज हैं स्टडी करने के लिए जो इफेक्ट हैं पॉलिसीज़ के नेट एक्सपोर्ट और रियल एक्सचेंज रेट के ऊपर। पहला ये कि fiscal policy at home, fiscal policy abroad, और इसके अलावा इंक्रीज होना है इन्वेस्टमेंट डिमांड में, और जो ट्रेड पॉलिसी है रिस्ट्रिक्ट करने के लिए इंपोर्ट्स को। सो फिस्कल एक्सपेंशन जो है वो रिड्यूस करता है नेशनल सेविंग और net cash flow capital outflow सबब बनता है रियल एक्सचेंज रेट का कि राइज और नेट एक्सपोर्ट जो है वो फॉल हो जाए। और जो इम्पैक्ट होता है फिस्कल एक्सपेंशन का रियल एक्सचेंज रेट और नेट एक्सपोर्ट के ऊपर ये इंक्रीज करता है डिमांड लोनेबल फंड्स के लिए रिड्यूस करते हुए नेशनल सेविंग और इसी वजह से जो नेट कैपिटल आउटफ्लो है तो इसके सबब बनता है रियल एक्सचेंज रेट का कि वो राइज हो, बनाता है एक्सपोर्ट्स को ज़्यादा एक्सपेंसिव और इम्पोर्ट को चीपर और इसी तरह रिड्यूस करते हुए नेट एक्सपोर्ट्स को। सो, एक इंक्रीज होना इन्वेस्टमेंट के अंदर रिड्यूस करता है नेट कैपिटल आउटफ्लो और जो सप्लाई ऑफ डॉलर होती है वो सबब बनती है रियल एक्सचेंज रेट का कि राइज और नेट एक्सपोर्ट जो है वो फॉल हो। और उसके बाद आ जाता है फिर purchasing power parity PPP. So ये बताता है कि जो आइडेंटिकल गुड्स हैं उनकी सेम प्राइस होना चाहिए डिफरेंट कंट्रीज़ के अंदर जब एक्सचेंज रेट को कंसिडर करें। सो, एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट थ्योरी है ये, एक ऐसी थ्योरी जो कि बताती है कि एक्सचेंज रेट जो कि एडजस्ट किया जाए इक्वलाइज करने के लिए प्राइस सिमिलर गुड्स की और सर्विसेज की डिफरेंट कंट्रीज़ में हम देखते हैं। एक यूज़फुल बेंचमार्क होता है अंडरस्टैंड करने के लिए एक्सचेंज रेट, लेकिन हमेशा जो है वो ऑब्जर्व नहीं किया जाता रियल वर्ल्ड के अंदर। सो इसमें ये भी देखा जाता है कि परचेजिंग पावर डिफरेंट कंट्रीज़ में लोगों की डिफरेंट है, किसी कंट्री में ज़्यादा है, किसी कंट्री में कम है। हमारे यहाँ अगर एवरेज सैलरी जो है वो 135 या 140 डॉलर है, तो कई सारे कंट्रीज़ ऐसे हैं वहाँ पे थाउजेंड डॉलर्स जो है वो उनमें जो है वो ज़ाहिर बात है उनकी एवरेज इनकम होती है। तो परचेजिंग पावर के हिसाब से क्या प्राइस होनी चाहिए ये सब भी इसके अंदर जो है वो देखा जाता है कि एक चीज़ की परचेजिंग पावर के हिसाब से किसी भी कंट्री में जो है वो क्या प्राइस बनती है। So does PPP hold in the real world? So purchasing power parity जो है वो परफेक्टली तौर पे हम देखते हैं नहीं हो, हो, होल्ड करता। इंटरनेशनल आर्बिट्राज की जो लिमिटेशंस है, कुछ लिमिटेशंस होती हैं उसकी वजह से, इसके अलावा जो नॉन ट्रेडेड गुड्स और जो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट वगैरह हैं इनकी वजह से, और जो गुड्स हैं डिफरेंट कंट्रीज़ के वो परफेक्ट सब्स्टिट्यूट भी हमें देखने में नहीं आते। ज़ाहिर बात है ज़रूरी नहीं कि डिफरेंट कंट्रीज़ के अंदर हमें एक जैसे गुड्स देखने में आए, ऐसा भी एक, ये भी एक बहुत बड़ा बैरियर जो वो बन जाता है। सो ये एक यूज़फुल थ्योरी है, इसकी लिमिटेशंस होने के बावजूद भी, लिमिटेशन ज़रूर है लेकिन ज़ाहिर बात है एक यूज़फुल थ्योरी है और इसका यूज़ किया जाता है। स्पेशली हम इसको ख़ुद भी कर सकते हैं देखने के लिए कि जो परचेजिंग पावर है उसके हिसाब से प्राइस है या नहीं, तो हम अंदाज़ा कर सकते हैं कि किस कंट्री के अंदर कितनी महंगाई है परचेजिंग पावर को कंसिडर करते हुए। सो रियल वर्ल्ड के अंदर नॉमिनल एक्सचेंज रेट की जो है वो टेंडेंसी होती है परचेजिंग पावर पैरिटी वैल्यूज़ की तरफ ओवर the long run.
सो इश्यूज इन अनएम्प्लॉयमेंट, इसकी हम बात करें तो जो नेचुरल रेट ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट होता है वो एवरेज रेट होता है इकोनॉमी के अराउंड जो वो फ्लक्चुएट करती है। सो रेट जो कि एग्जिस्ट करता है जब इकोनॉमी जो है वो फुल एम्प्लॉयमेंट के होती है के ऊपर होती है और एक्चुअल रेट फ्लक्चुएट होता है इसी नेचुरल रेट के अराउंड इकोनॉमिक बूम्स और रिसेशंस की वजह से। सो, जो पॉलिसी इम्प्लीकेशंस हैं उनको अगर हम देखते हैं, सो पॉलिसीज़ जो कि रिड्यूस करने के लिए natural rate of unemployment work lower करते हुए सेपरेशन रेट या फिर इंक्रीज़ करना जो है job finding rate. So policy maker को ज़रूरत होती है या तो रिड्यूस करेंगे रेट जिसके ऊपर लोग जो है वो जॉब छोड़ते हैं उस रेट को या तो कम कर दिया जाए या इंक्रीज़ किया जाए उस रेट को कि जिस पे इंडिविजुअल जो है वो न्यू एम्प्लॉयमेंट जो है वो फाइंड करते हैं, ढूंढते हैं। So job search and frictional unemployment. Frictional unemployment आती है वो टाइम जो कि रिक्वायर्ड होता है जॉब सर्च के लिए। जॉब सर्च के लिए जो लोग रिक्वायर्ड कर रहे हैं एक जॉब छोड़ के दूसरी जॉब की तरफ जो जा रहे हैं उसमें जो टाइम है फ्रिक्शनल अनएम्प्लॉयमेंट है। इवन कि जब एनफ जॉब मौजूद हो तब भी, यानी कि टाइम अगर उनको लग रहा है, चाहे जॉब्स मौजूद हैं लेकिन अगर उनको टाइम तो कुछ ना कुछ तो लगेगा, चाहे उसमें महीना लगे या कुछ दिन लगे या कुछ हफ्ते लगे या कुछ महीने लगे या साल लग जाए तो वो उसमें आ जाएगा। सो एक्सप्लेन करता है फ्रिक्शनल अनएम्प्लॉयमेंट एक टाइप ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट जो कि आती है क्योंकि वर्कर जो है वो टाइम लेते हैं नई जॉब को ढूंढने में जो कि मैच करें उनकी स्किल्स और प्रेफरेंसेस। जाहिर बात है उनकी स्किल्स के मुताबिक और उनकी प्रेफरेंस के मुताबिक तो ढूंढने में उनको टाइम लगेगा, भले चाहे जॉब्स अवेलेबल भी है तब भी। और ये तब भी एग्जिस्ट कर सकती है जब इकोनॉमी हेल्थी हो तब भी, क्योंकि जाहिर बात है उनकी जो स्किल्स हैं, प्रेफरेंसेस हैं, उनकी एजुकेशन है, क्वालिफिकेशन, उनका जो लेवल है, जाहिर बात है उसके मुताबिक ही वो जाहिर बात है जॉब ढूंढेंगे फिर। So sectorial shifts around, sectoral shift जो है इकोनॉमी के अंदर कंट्रीब्यूट करते हैं फ्रिक्शनल अनएम्प्लॉयमेंट के अंदर, क्योंकि इंडस्ट्रीज कॉन्स्टेंटली जो है इवॉल्व भी हो रही है, एक जैसा नहीं रहता वहाँ पे मामला। वर्कर्स कभी कभी उनको ज़रूरी होता है कि शिफ्ट हो न्यू सेक्टर के अंदर, उससे भी टेम्प्रेरी अनएम्प्लॉयमेंट होती है ट्रांजिशन के दरमियान। Now the public policy and job search, government programs जो है वो जो कि हेल्प करते हैं रिड्यूस करने में अनएम्प्लॉयमेंट, ऐसे प्रोग्राम होते हैं। सो गवर्नमेंट जो है वो इंटरवेन कर सकती है इम्प्रूव करने के लिए इंफॉर्मेशन फ्लो भी और प्रोवाइड करना जॉब ट्रेनिंग, उससे इफेक्टिवली तौर पे रिड्यूस हो सकती है फ्रिक्शनल अनएम्प्लॉयमेंट भी। और अनएम्प्लॉयमेंट इंश्योरेंस भी होता है जो कि इंक्रीज़ करता है फ्रिक्शनल अनएम्प्लॉयमेंट को, क्योंकि लोग ज़ाहिर बात है फिर इंश्योरेंस होता है इस वजह से उन इतना ज़्यादा वरी नहीं होता है वो। सो ये रिड्यूस करता है अपॉर्चुनिटी कॉस्ट और अर्जेंसी जो होती है फाइंड करने की जॉब की। आ, लेकिन ये ज़ाहिर बात है एक बेनिफिशियल चीज़ है प्रोवाइड करने के लिए इनकम सपोर्ट, और ये अनइंटेंशनली तौर पे इंक्रीज़ भी कर रहा है अनएम्प्लॉयमेंट ड्यूरेशन, क्योंकि वर्कर जो है वो लेस इंसेंटिवाइज होगा कि फाइंड करे वो न्यू एम्प्लॉयमेंट जो है क्विकली तौर पर। और स्ट्रक्चरल अनएम्प्लॉयमेंट की बात करें, ये आती है जब रियल वेज रिजिडिटी और जो जॉब रेशनिंग है।
सो परसिस्टेंट अनएम्प्लॉयमेंट होती है मिसमैच की वजह से। मिसमैच होता है स्किल्स के दरमियान और जो जॉब अवेलेबल है, जिस तरह की जॉब अवेलेबल है और जो स्किल है उसके दरमियान मिसमैच है, दोनों अलग अलग हैं, जॉब कुछ और रिक्वायर्ड है और स्किल्स किसी और तरह के हैं। या फिर जो वेजेस हैं वो इनफ्लेक्सिबल हैं, डाउनवर्ड हैं, ये भी होता है। मिनिमम वेज की बात करें, ये जो है टिपिकली तौर पर एक मेजर कॉज नहीं है। यूनियन जो है वो सबब बन सकती है हायर अनएम्प्लॉयमेंट का, वो पुशिश करती है वेजेस को इक्विलिब्रियम के ऊपर ले जाती है वो। सो मिनिमम वेजेस जनरली तौर पे तो सिग्निफिकेंटली तौर पे अफेक्ट नहीं करती ओवरऑल अनएम्प्लॉयमेंट को, जबकि लेबर यूनियन नेगोशिएट करते हुए हायर देन इक्विलिब्रियम वेजेस उससे जॉब लॉसेस भी हो सकती हैं। सो एफिशिएंसी वेज थ्योरी की हम बात करें, सो ये बताती है कि हाई वेजेस जो है वो इंक्रीज़ कर सकती है वर्कर्स की प्रोडक्टिविटी। ये आर्ग्यू करती है कि फर्म को चूज़ करना चाहिए कि वो पे करे हाई देन मार्केट वेजेस, जो मार्केट वेजेस है उससे ज़्यादा वो हाई पे करें, उससे क्या होगा, अट्रैक्ट किया जाएगा बेटर वर्कर को। इस तरह फिर बेटर वर्कर ही आएंगे, ऐसे वर्कर नहीं आएंगे जो क्वालिफाइड नहीं है, एजुकेटेड नहीं है और स्किलफुल नहीं है। सो वो बेटर वर्कर उनको मिलेंगे, इन्हेंस होगी वर्कर की मोटिवेशन, रिड्यूस होगा टर्नओवर, वो जल्दी छोड़ के भी नहीं जाएंगे जॉब, डिस्पाइट के जो इंक्रीजिंग अनएम्प्लॉयमेंट है, पोटेंशियली अनएम्प्लॉयमेंट है उसके बावजूद भी। सो बेटर पे जो है यानी कि वो फर्म के लिए और इकोनॉमी के लिए बेटर है। उसके बाद है फिर duration of unemployment. Most of total time जो है लोग स्पेंड करते हैं अनएम्प्लॉयड, वो होता है लॉन्ग टर्म अनएम्प्लॉयड की वजह से, वो मुमकिन तौर पर स्ट्रक्चरल और रिलेट करता है सेक्टोरियल शिफ्ट की वजह से। सो जो बल्क ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट टाइम है वो होता है लॉन्ग टर्म अनएम्प्लॉयमेंट की वजह से, वो अक्सर लिंक होता है स्ट्रक्चरल इश्यूज और जो डिफ़िकल्टी होती है ट्रांजिशनिंग की इंडस्ट्रीज़ के दरमियान। सो जो राइजन है यूरोपियन अनएम्प्लॉयमेंट के अंदर राइज है, इजाफा जो देखा गया है, so general generous social insurance और जो शिफ्ट आता है डिमांड के अंदर स्किल्ड लेबर की तरफ एक्सप्लेन करता है हाई एम्प्लॉयमेंट जो यूरोप के अंदर। सो दो फैक्टर्स की तरफ है कि जनरस जो अनएम्प्लॉयमेंट बेनिफिट है जो कि कमी करता है अर्जेंसी वर्क फाइंड करने में, और शिफ्ट आना डिमांड फेवरिंग स्किल्ड वर्कर का अनस्किल्ड के वर्कर्स के ऊपर टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट की वजह से। So now the Solow growth model. Solow growth model जो कि एक फंडामेंटल मॉडल है इकोनॉमिक ग्रोथ का, एम्फेसाइज करता है इंपॉर्टेंस के ऊपर इकोनॉमिक एनालिसिस के अंदर। So how Solow model is different assumption. अब सोलो मॉडल जो है वो डिफरेंट क्यों है? सोलो मॉडल के अंदर स्टॉक जो है वो के है और लेबर जो है एल, ये फिक्स नहीं है। सो एक क्रूशियल डिफरेंस है सिंपलर मॉडल के मुकाबले में सोलो मॉडल जो अकाउंट है चेंजेस के लिए कैपिटल स्टॉक के अंदर इन्वेस्टमेंट और डेप्रिसिएशन के ज़रिए और लेबर सप्लाई पॉपुलेशन ग्रोथ के ज़रिए।
So now the production function. Production function demonstrate करता है कैसे इनपुट्स जो ट्रांसफॉर्म्ड होते हैं आउटपुट के अंदर। सो, जो कॉन्सेप्ट है प्रोडक्शन फंक्शन का एक की कंपोनेंट है सोलो मॉडल का, ये डिपिक्ट करता है रिलेशनशिप इनपुट जो कि यूज़ होता है प्रोडक्शन में और जो रिजल्टिंग आउटपुट है। सो, एक इंक्रीज होना सेविंग रेट के अंदर रेज करता है इन्वेस्टमेंट और सबब बनता है कैपिटल स्टॉक का कि वो ग्रो हो एक स्टेडी न्यू स्टेट की तरफ। So transition of the to the golden rule steady state. Economy जो है वो ऑटोमेटिकली तौर पे नहीं पहुंचती गोल्डन रूल स्टेडी स्टेट तक, पॉलिसी मेकर को ज़रूरी होता है कि वो एडजस्टमेंट करे। सो, ये क्लैरिफाई करता है कि सोलो जो मॉडल है वो गारंटी नहीं देता है ऑप्टिमल ग्रोथ की। जो गोल्डन रूल स्टेडी स्टेट है जो कि मैक्सिमाइज करता है कंजम्पशन पर वर्कर, रिक्वायर करता है डेलिबरेट पॉलिसी इंटरवेंशन के एडजस्ट किया जाए सेविंग रेट्स और जो कैपिटल एक्युमुलेशन है। और जो बेसिक सोलो मॉडल है वो एक्सप्लेन नहीं कर सकता सस्टेन लॉन्ग टर्म ग्रोथ, ये प्रेडिक्ट करता है कन्वर्जेंस जो एक स्टेडी स्टेट के लिए। So basic Solow model explain नहीं करता सस्टेन इकोनॉमिक ग्रोथ जो लॉन्ग टर्म के ऊपर, और ये बताता है कि इवेंचुअली ग्रोथ सोलो और जो इकोनॉमिक सेटल्स है स्टेडी स्टेट के अंदर constant capi-, constant per capita income के साथ। सो, जो पॉलिसीज़ हैं प्रमोट करने के लिए ग्रोथ को, उसके अंदर सेविंग रेट, इन्वेस्टमेंट एलोकेशन और टेक्नोलॉजिकल प्रोग्रेस आ जाती है। सो फोकस करना ऑप्टिमम, ऑप्टिमल सेविंग रेट्स के ऊपर, एफिशिएंट एलोकेशन इन्वेस्टमेंट की और पॉलिसीज़ जो कि इनकरेज करें टेक्नोलॉजिकल इनोवेशन। सो जो evaluating the rate of saving है, गोल्डन रूल को यूज़ करते हुए डिटरमाइन किया जा सकता है कि क्या सेविंग और कैपिटल स्टॉक जो है वो लेवल ऑप्टिमल है या नहीं। सो वेदर के कंट्री का सेविंग रेट और जो रिजल्टिंग स्टॉक है वो एडिकेट है या नहीं, यूज़ करते हुए गोल्डन रूल को एज अ गाइड के तौर पे, और गोल्डन रूल जो है वो बताता है ऑप्टिमल सेविंग रेट जो कि मैक्सिमाइज करता है कंजम्पशन। तो ये थी आज की वीडियो। आपको इस बारे में कोई क्वेश्चन है, खासतौर पर इसमें कोई मिस्टेक दिखाई दे ज़रूर हाईलाइट कीजिए, और इस पूरी सीरीज़ को देखने के लिए मिड टर्म और फाइनल टर्म एग्जाम्स की प्रिपरेशन के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन के ऊपर क्लिक कीजिए। Thanks for watching this video and best of luck for your exams.